असलाम लेकुम वीवरस कैसे हैं आप सब तो आज अज मैं आ पर भ हे मज़नाने बेंग बेनाने जायरे हैं बहुत ही देलिवारी है ह्एदरबादी मटन बिर्यानी जो के ख़एदो ही मज़नाने बहुत ही ता लेक्त đến बहुत आप बहुत ही आप यहां पर 1 kg हमने आपर मटन ले लिया है यानि की बकरे का गोश्ट ले लिया है और इसको हम मैरिनेट करेंगे तो आधा कप हम यहां पर दही ले लेते हैं और 2 टेबल स्पून हम इसमें अद्रक लेशुन का पेस्ट डाल देंगे 2 टेबल स्पून हम इसमें हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे आप तीखा कम खाते हों तो इसको थोड़ा सा कम कर दीजिए और यहां पर हमने हाकीम बिर्यानी मसाला लिया है आपके पाथ जो भी बिर्यानी मसाला हो आप यहां पर दो टेबल स्पून बिर्यानी मसाला ले लीजिए और दो टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, एक टी स्पून हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक टी स्पून हम यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, और एक टेबल स्पून हम इसमें नमक डाल देंगे, आप अपने टेस्ट के तो चले इन सारी चीजों का अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे तो इसको हम हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे ताकि मतन में अच्छी तरीके से मसालो का फ्लेवर आजा अच्छी तरीके से तो और मेरे चैनल पर और भी बहुत सी मतन के रेसिपी से बिर्यानी की तो भी आप जरूर ट्राइ कीजिए बहुत ही अच्छी रेसिपीज हैं तो जरी मेरे चैनल पर विजिट कीजिए तो यह देखिए हमने मटन को अच्छी तरीके से मसाले के साथ मिक्स कर दिया तो तीस मेट के लिए इसी तरीके से इसको छोड़ देंगे तो तीस मेट हो चुके हैं तो एक प्रेशर कुकर में हम आधा कब तेल ले लेते हैं तो हमने यहाँ पर प्यास जिस तेल में फ्राइ की थी वही तेल हमने लिया है तो इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे तो यहाँ पर लॉंग इलाईची जीरा शा जीरा काली मिर्च और एक मसाले चंटकने लगने तो हम मेरिनेटे की अ हुआ इसमें मतन डाल दिखेंगे अब म सालों की खुश्बु जब अ यह बहुत ही अच्छी आ रही है गोह तो मटन डालने के बाद इस तरीके से इसकोैं जालाते रेंगे अच्छी तरीके से भूँन लेंगे गोश्त को तो यह देखिए मटन हमारा पकने लगा है तेल उपर आने लगा है तो अच्छी तरीके से चलाते हो हम इसको भून लेंगे अब इसे मसाला जब भून जाएगा तो बाद में गोश्ट हमारा तयार होगा सालन वो बहुत ही टेस्टी होगा तो एक कप हम इसमें पानी डाल देते हैं और फिर से एक बार अच्छी तरीके से चला लेते हैं इसको लगातार इसको चलाते रहें इस तरीके से और भूनते रहें आप इसको चाहें तो normal पतिले में भी बना सकते हैं जैसे के खुले में भी बना सकते हैं लेकिन हम pressure cooker में इसल्ब पका रहे हैं ताकि हमारे मतन अच्छी तरीके से गल जाए तो चलिए प्रेशर कुकर के ढ़कान लगा लेते हैं events तीन-चार सीटि आने तक अछी तरीके सीटकोल्स पकने देगे कुकर की सीटि लगा लेते और उसको पकने देते हैं ने हम चावल उबा लेंगे जावल तो यह यहां पर थोड़ी सी हमने अर्फी मिर्च ले लिये पुदीनाया की पत्ते और धनिया की पत्ती हमने लिये इसको डाल दिया है पानी में 2टेबल स्पून Woo जब इतने सारे मसाले derived तो जहीस भृषारा सारता है तो इसको झाल रख ज़र में जल दाल देंते हैं अब जाल देते हैं तो यह देखिए बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे इसको अच्छी तरीके से ताकि चावल उबल के गिरे नहीं तो अब देख सकते हैं चावल जो अच्छी तरीके से 80% तक पक चुके हैं तो इनको हम छान लेते हैं और मटन को चेक कर लेंगे तो यह देखिए मटन हमारे जो हैं अच्छी तरीके से गल चुके हैं और अच्छे से पक चुके हैं और इसमें थोड़ा सा पानी है तो इसको चलाते हुआ हम इसी तरीके से थोड़ा सा पानी को सुखा लेंगे और तेल विल्कुल उपर आने लगा है तो कुकर का ड़कन बस उपर से रख दें इसी तरीके से और इसको थोड़ा सा पका लेंगे तो यह देखिए पानी हमारा अच्छी तरीके से सुख चुका है सालन का तो अब हम गैस को बन कर देंगे और तेल सारा उपर आ गया है तो तेल को हम निकाल को पिठ दालेंगे जावल की तो कलर को बिरियानी के बहुत ही अच्छा था है तो तेल को निकाल कर साइड में रख ले तो चलिए सारा तेल हमने निकाल लिये उपर से अब बिरियानी की लेयर लगाएंगे तो ये देखे आधे चावल को हमने एक पतीली में रखा है जिसमें हमने चावल बनाया था उसी में हमने चावल रखा हुआ है, चावल को छानने के बाद, तो उपर से हम मटन को डाल देंगे, यो देखी इस तरीके से, सारे चावल को अच्छी तरीके से कवर कर ले, तो मटन डालने के बाद हम उपर से हरी धन्यकी पत्ति डालेंगे और थोड़ से पुधीरे के पत्ति डाल देंगे आप चावल डाल देंगे उपर से तो अपर से थम्हार सा डाल देते हैं कि अरट के और अवियल से रखलेंगे ऐदिज रखी को हम फ्राइप पहले देते हैं कि अथै कि मsus फ्राइप कर ले ते थे सार refuses करके हैं कि अउसकी एवार्श iफ पर देख सकते हैं प्यास को कैसे ऊफ्राइप करना है तो चावल को हम इस तरीके से सारे चावल को डाल देते हैं तो यह देखें चावल डालने के बाद अब हम उपर से थोड़ी सी कुदीने की पत्ते और धनिये की पत्ते डालेंगे इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है खुजबू जब दम पे लगता है बिर्यानी तो इसकी खुजबू बहुत ही अच्छी आती है तो अब उपर से हम यहाँ पर काजू डाल देंगे इससे बहुत ही अच्छा लगता है बिर्यानी में काजू तो काजु को डाल दें और उपर से हम तली भी प्यास डाल देंगे और यहां पर हम केड़े एसेंस डालेंगे इससे खुश्बू बहुत ही अच्छी आती है बिरियानी की आप चाहें तो बिरियानी का एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं तो आधा कब दूद में हमने यहां पर केड़े एसेंस डाला है और उपर से हम बिरियानी के उपर से डाल देते हैं और आधा टीजपून हम बिर्यानी मसाला ले लेते हैं इसको फ्लेवर के लिए हम उपर से डालेंगे ताकि इसकी खुश्बू और फ्लेवर बहुत ही अच्छा है तो बिर्यानी मसाला हम थोड़ा सा उपर से डाल रहे हैं और यह तल जो हमने निकाला था सालन में से वह हम पर से डाल देते हैं इससे बिर्यानी का जो टेष्ट है बहत है चावलो में और कलर भी बहुत अच्छा है गा nose प्याज वाला तेल बच्छा था, वह हम उपर से डाल देते हैं आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं प्यास के तेल की जगा पर थोगा सा हम यह पर रेट फूट कलर डाल रहे हैं और धकन लगा लेते हैं तो गैस पर हमने यह पर तवा गरम करने के लिए रखा हूँ अच्छी तरीके से हाइ फ्लेम पर और उपर से हम इस पतीले को रख दें और इसमें अच्छी से दम लग जाए तो यह देखी इसको अच्छी तरीके से हमने कवर कर दिया है तो अब उपर से हम ढकन लगा देते हैं तो इसको हम दम पर 10-15 मिनिट के लिए हाई फ्लेम पर और लो फ्लेम पर छोड़ देंगे और इसको हटा कर देख लेते हैं आप द कर तयार हुए है तो चली इनको हम सर्फ करेंगे तो यह देखिए हमने यहाँ पर मतन बिर्यानी को सर्फ किया है तो अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई हो यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके यह दराबादी मतन बिर्यानी की रेसिपी आपको कैसी लगी यह वीडियो आपको कैसी लगी आपको कैसी लगी